हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, अब हम लोग की जो है CDP की क्लास यहाँ हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। हम लोग का पेपर टू हो, अब पेपर टू के ये जो हमारे CDP जो आई थी उसका क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। यह पेपर जो हमारा कब का है, तो यह पेपर हमारा जो है 2020 में जो पेपर हुआ था, 2020-19 के आसपास, उस वाला वह वाला पेपर है, ठीक। तो आप लोग जितना हो सकेगा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जितना हो सके अपना प्यार और सपोर्ट दीजिए, ठीक। चलिए, निम्न में से कौन सी जो है शिक्षण विधि प्रजातांत्रिक नहीं है, इसको आप लोगों को बताना है। तो कौन सी प्रजातांत्रिक विधि नहीं है, तो व्याख्यान विधि या फिर सामूहिक परिचर्चा, मतलब प्रजातांत्रिक तो सामूहिक चर्चा भी एक क्या है, प्रजातांत्रिक है, प्रोजेक्ट विधि भी है, सहभागी, ठीक। लेकिन जो व्याख्यान विधि है यह एक क्या है, प्रजातांत्रिक विधि नहीं है, ठीक है। प्रजातांत्रिक तो ए पार्ट इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। बाकी में जो सामूहिक विधि होती है इसमें समूह बना करके हम लोग क्या करते हैं, परिचर्चा करते हैं। सहभागी विधि में भी कई लोगों का ग्रुप सहभाग करके पार्टिसिपेशन करा करके कई बच्चों का जो है इस विधि के माध्यम से भी बच्चों को क्या किया जाता है, सिखाया जाता है। प्रोजेक्ट विधि में भी बच्चे का ग्रुप बना करके प्रोजेक्ट बनाने के लिए दिया, लेकिन व्याख्यान विधि में ग्रुप नहीं बनाया जाता, ठीक। तो इस तरह से हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा राइट आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट बता दीजिए question number two. Question number two कह रहा है कि शैक्षिक उद्देश्यों को ब्लूम के वर्गीकरण के भावात्मक पक्ष में निम्न में से कौन सा स्तर संबंधित नहीं है, अग्रहण, ज्ञान, व्यवस्थापन या अनुक्रिया। तो इसमें से जो वर्गीकरण, जो ब्लूम की जो वर्गीकरण की जो थियरी थी उसमें भावात्मक पक्ष से निम्न में से कौन सा स्तर संबंधित नहीं, ज्ञान तो था ही, व्यवस्थापन था, अग्रहण था, अनुक्रिया थी, बताइए कौन सा इसमें नहीं था, निगेटिव पूछा है तो इसका भी राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट, इसमें ज्ञान नहीं था, ठीक है। क्या ज्ञान वाली चीज़ें नहीं थी, बाकी सारी चीज़ें थी, ठीक। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा, थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री बता दीजिए। देखिए क्या करा कि निम्न में से कौन सा शिक्षण का स्तर नहीं है, स्मृति स्तर, परावर्ती स्तर, अवबोध स्तर, अभिप्रेरण स्तर। तो इसमें से कौन सा जो है शिक्षण का स्तर नहीं, अवबोध, परावर्ती, स्मृति या अभिप्रेरण, बताइए। तो थ्री का जो है राइट आंसर क्या आ जाएगा, अभिप्रेरण जो है यह स्तर हमारा क्या कहलाता है, शिक्षण का स्तर नहीं होता। मोटिवेशन किसी तरह का स्तर नहीं होता। स्मृति याद करना, किसी चीज़ को याद करना यह क्या होता है, शिक्षण का होता है। अवबोध करना यह भी परावर्ती स्तर ये भी है, लेकिन अभिप्रेरण मोटिवेशन, मोटिवेट होना किसी चीज़ से जो यह हमारा शिक्षा का स्तर नहीं करता। तो डी पार्ट इसका क्या थर्ड का राइट आंसर आ जाएगा, ठीक। नेक्स्ट बताएंगे क्वेश्चन नंबर फोर, अधिगम प्रक्रिया उद्दीपन एवं के बीच की संगति है। अधिगम प्रक्रिया जो उद्दीपन एवं अनुक्रिया के या जो पशु के या व्यवहार के या पूर्व अनुभव के, तो यह जो किसके अधिगम प्रक्रिया जो होती है हमारी जो है उद्दीपन एवं अनुक्रिया के बीच की क्या होती है, संगति होती है। याद रखिएगा जो अधिगम प्रक्रिया हमेशा उद्दीपन और अनुक्रिया के बीच की क्या होती है, संगति होती है। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से कौन सी शिक्षण विधि प्रगतिवादी मन सिद्धांतों पर आधारित है? प्रश्न उत्तर, निगमन, आगमन, मतलब प्रगतिवादी सिद्धांतों पर कौन सी शिक्षण विधि, तो निगमन, समस्या समाधान, तो कौन सी इसमें से बताइए, ए बी सी या डी, बताइए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का। तो हमारी क्या समस्या समाधान विधि जो होती है हमारी प्रगतिवादी सिद्धांतों पर क्या होती है, आधारित होती है, ठीक है। यह शिक्षण विधि हमारी किसी समस्या, कोई हमारे सामने समस्या आ गई उसके समाधान में इसका यूज किया जाता है। और जो आगमन विधि होती है इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, उदाहरण देते हैं, उदाहरण, फिर उसके बाद इसके बाद क्या करते हैं हम लोग नियम बताते हैं। यह तो क्वेश्चन में भर भर के सीटेट में कई बार समझाया था। और निगमन विधि में क्या करते हैं हम लोग पहले नियम बताते हैं, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं उदाहरण देते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, एग्जाम्पल देते हैं, ठीक। ये सारी चीज़ें जस्ट जो आगमन विधि और निगमन विधि एक दूसरे की अपोजिट होती हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, कहा निम्नलिखित में से कौन सा समूह सृजनात्मकता के तत्व के संबंध में सही है। मतलब सृजन, सृजनात्मकता जो होती है उसके संबंध में कौन सा समूह, कौन सा समूह जो सृजनात्मकता के तत्व के संबंध में सही है, आप बताएंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर। तो इसका जो है इसमें क्या होता है, प्रवाह, जो सृजन, सृजन का मतलब न्यू किसी चीज़ को सीखना, इसमें प्रवाह होता है, ठीक है। विविधता भी होती है, क्या होती है, विविधता भी होती है, ठीक है, विविधता होती है, मौलिकता भी होती है, ठीक है, मौलिकता भी होती है, और क्या होती है, मौलिकता और विस्तारण भी होता है। इसमें क्या होता है, विस्तारण भी होता है, ठीक, क्या होता है, विस्तारण भी होता है। तो सारी चीज़ें इस तरह से डी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, देख लीजिए, प्रवाह, विविधता, मौलिकता और क्या होता है, विस्तारण होता है। सहकार्यता नहीं होती है, ठीक है, और क्या इसमें व्यवहार्यता नहीं होती, और क्या होता है, बारंबारता नहीं होती, ठीक। ये तीन चीज़ें आप लोग गलत कर दीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप सेवन बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कर रहा है, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, सब PYQ हैं। एक चार पाँच वर्ष के बालक में अपने पिता की अपेक्षा माता के प्रति अत्यधिक प्रेम की भावना विकसित हो जाती है। मतलब पिता की अपेक्षा जो है उसके पापा हैं, मतलब पिता हैं और माता हैं, ठीक है, माता और पिता, जो बच्चा है ये बच्चा कोई है, ठीक है, ये इस बच्चे को जो है पिता की अपेक्षा माता से ज़्यादा क्या होता है, प्रेम होता है, ठीक है, प्रेम, ठीक, अत्यधिक प्रेम की भावना विकसित हो जाती है। तो बालक के व्यवहार में होने वाले इस परिवर्तन को फ्रायड द्वारा क्या नाम, जो फ्रायड एक वैज्ञानिक थे, इन्होंने इसका क्या नाम दिया था, ओपिडस कॉम्प्लेक्स या इलेक्ट्रा, इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स या परा, पराहम या नारसिज्म, बताइए कौन सा, ए बी सी या डी, बताइए। सेवेंथ का राइट आंसर क्या आ जाएगा, तो सेवेंथ का आ जाएगा ओपी, ओपिडस कॉम्प्लेक्स, ठीक है। जब बालक को जो अपनी मम्मी से ज़्यादा क्या हो जाता है, प्रेम की भावना हो जाती है, तो उसे बोलते हैं ओपिडस कॉम्प्लेक्स, ठीक है, ओपिडस कॉम्प्लेक्स, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट बता दीजिए, निम्न में, निम्नलिखित में से कौन सा नियम थॉर्नडाइक के सीखने के लिए गौण नियमों में शामिल नहीं है? आंशिक क्रिया का नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, सादृश्यता का नियम, बहुप्रतिक्रिया का नियम, बताइए निम्न में से कौन सा नियम जो है थॉर्नडाइक, थॉर्नडाइक साहब ने कहा क्या क्या दिया था, सीखने का नियम को बताया था, तो इसमें कौन सा जो है इस नियम जो है इसमें शामिल नहीं है? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, बहुप्रतिक्रिया का नियम या सादृश्यता का नियम या आंशिक क्रिया का नियम, कौन सा नियम इसमें शामिल नहीं है? तो हमारा क्या है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम इन्होंने नहीं दिया था, तो बी पार्ट हमारा राइट आ जाएगा, ठीक। चलिए आगे बताइए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, स्कूटर चलाने वाले व्यक्ति द्वारा कार चलाना सीखते सीखते समय उसके पूर्व अनुभवों का ज्ञान होना किस प्रकार के अधिगम हस्तांतरण का उदाहरण है? द्विपार्श्विक अंतरण का, धनात्मक का, क्षैतिज का या ऊर्ध्व अंतरण का? बताइए नाइन्थ का। तो नाइन्थ का राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऊर्ध्व अंतरण का। क्या है? ऊर्ध्व पूर्व ज्ञान का जहाँ यूज कर रहा है तो वहाँ कौन सा है? ऊर्ध्व अंतरण का है, ठीक है। पूर्व अनुभवों का जहाँ भी प्रयोग करेगा वहाँ हमेशा क्या होगा? ऊर्ध्व अंतरण ही होगा, ठीक है, ऊर्ध्व अंतरण होगा। नेक्स्ट, अब देखिए संप्रेषण संबंधी क्या है? अक्षमता है, ठीक है, अक्षमता। जब संप्रेषण संप्रेषण संबंधी अक्षमता को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर टेन का बताइए। तो इसको बोला जाता है डिस्फेसिया। क्या बोलता है? डिस्फेसिया, ठीक है। डिसग्राफिया, डिसग्राफिया जब उसको क्या लिखन लेखन में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। डिसकैलकुलिया जब उसको कैलकुलेशन में दिक्कत होती है, ठीक है। इन सभी चीज़ों को आप लोग याद रखिए। चलिए मंदित मना, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मंदित मना बालकों की शिक्षा हेतु कौन सा उपागम उपयुक्त कहा जा सकता है? संवर्धन उपागम, उच्च स्तरीय पाठचर्या या जो है व्यक्तिगत अनुदेशन या त्वरण उपागम। तो कौन सा सबसे राइट आ जाएगा? तो इसका जो है सी, व्यक्तिगत अनुदेशन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। जो मंदित मना बालकों के शिक्षा हेतु जो उपागम सबसे उपयुक्त होगा वो उनके व्यक्तिगत अनुदेशन होगा, ठीक है। तो सी पार्ट इसका भी राइट होगा। आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ बताइए। क्वेश्चन नंबर देखिए ट्वेल्थ क्या कह रहा है? कह रहा है कि सोचिए आप लोगों को ढूंढ ढूंढ के लाना, हर एक हर एक ईयर का जो क्वेश्चन कराना जो काफ़ी संघर्ष होता है। आप लोग नहीं सोचते होंगे कि एक वीडियो बनाने के पीछे कितना संघर्ष लगता है। तो प्लीज़ आप लोग शेयर कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करिए, ठीक है। कथन सत्य है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया है, शिक्षा एक लक्ष्य उन्मुख प्रक्रिया है, सीखना व्यवहार परिवर्तन की एक प्रक्रिया है, वृद्धि एक जैविक प्रक्रिया है। बताइए ट्वेल्थ में पूछा कौन सा सही नहीं है, ठीक है, अर्थात गलत है। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर आ जाएगा ए, बाकी हमारे सही। विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया ना मात्रात्मक है, विकास मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी है, ठीक है, मात्रात्मक और प्लस गुणात्मक दोनों है, ठीक है, गुणात्मक दोनों है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक। तो हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट राइट आ जाएगा, ठीक। चलिए बताइए तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा, क्षेत्र विशेष में बालक की विशिष्ट योग्यता तथा विशिष्ट क्षमता को कहते हैं। उसमें क्या एक विशिष्ट योग्यता है तथा विशिष्ट क्षमता, उसे क्या अभिक्षमता, रुचि, मूल्य, अभिप्रे अभिप्रेरण क्या कहा जाएगा तेरह का, तो उसे क्या कहते हैं, अभिक्षमता कहते हैं। क्या कहते हैं, अभिक्षमता। क्षेत्र विशेष में बालक को विशिष्ट योग्यता और विशिष्ट क्षमता को क्या कहते हैं, अभिक्षमता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह बताइए। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है कि ब्रूनर की प्रतिबिंबात्मक अवस्था पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था से मिलती जुलती है। जो ब्रूनर की जो प्रतिबिंबात्मक अवस्था थी वो पियाजे के संज्ञानात्मक अवस्था से कौन से मिलती जुलती थी। पियाजे ने चार अवस्थाओं को इन्होंने क्या बताया था, चार अवस्थाएं बताया थी, ठीक, कौन सी चार अवस्थाएं, ठीक। इन चार अवस्थाओं देखो, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसे संवेदी गामक अवस्था जिसे बोलते हैं, जीरो से दो वर्ष का जब बच्चा होता तब की जो मूर्त संक्रियात्मक, जब बच्चा क्या होता है, सात से ग्यारह वर्ष का होता है, ठीक है, सात से ग्यारह वर्ष का, ठीक। औपचारिक संक्रियात्मक और पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, यह अवस्था जो होती है हमारी दो से कब तक होती है, दो से सात वर्ष तक होती है। यह क्या होती है, इलेवन प्लस होती है, ठीक है। औपचारिक संक्रियात्मक, तो कौन सी अवस्था जो मिलती जुलती है आप बताइए, इन चारों अवस्थाओं में से कौन सी जो ब्रूनर के साथ जो क्या मिलती जुलती है, तो कौन सी है, डी हमारी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। जो दो से सात वर्ष की अवस्था होती है वह क्या करती है, पियाजे और ब्रूनर के साथ क्या मिलती जुलती अवस्था होती है, ठीक। चलिए पंद्रह बताइए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कौन सा जो है व्यक्तित्व के गुण सिद्धांत से संबंधित नहीं है, कैटल, आइसेंक, फ्रायड, अल्पोर्ट। देखिए यहाँ पे जो है वैज्ञानिकों के बारे में पूछ दिया, कौन सा जो है व्यक्तित्व के गुण से मतलब व्यक्तित्व के गुण के से सिद्धांत से संबंधित नहीं, कैटल, फ्रायड, आइसेक, अल्पोर्ट, बताइए फिफ्टीन का, तो फिफ्टीन का सी पार्ट फ्रायड नहीं से संबंधित है। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर सोलह, करा निम्न में से कौन सा समस्या समाधान में बालक समस्या समाधान में बाधक नहीं है, चिंता, सूझ, नकारात्मक मानसिक वृत्तियां या भाग्य नाशा। तो चिंता, सूझ, सूझ या नकारात्मक मानसिक वृत्तियां या भाग्य नाशा, भाग्य नाशा सोलह का, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी, सूझ हमारी जो है इसमें क्या बाधक नहीं होती। बाकी चिंता हो गई, नकारात्मक मन प्रवृत्तियाँ हो गई, भाग्यनाशा, सब समस्या समाधान में क्या होती है, बाधक होती हैं। किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा चिंता करेंगे तो क्या हमारी समस्या उससे हल हो जाएगी, नहीं हो जाएगी। नकारात्मक निगेटिविटी लाएंगे तो क्या हो जाएगी, नाश करेंगे मेरा भाग्य ही वैसा है तो क्या उससे समस्या सॉल्व हो जाएगी। किसी चीज़ को सूझ, आप उसको सोचेंगे कैसे इस समस्या को दूर किया जाए तो वह समस्या दूर हो जाएगी, ठीक है। निम्न में से कौन सा एक संवेग है, आमोद, ध्यान, स्मृति या उद्दीपक। तो इसमें संवेग की संख्या कितनी है, चौदह है। जो हमारा ए पार्ट है वह क्या हमारा एक प्रकार का संवेग है, ठीक। आमोद एक तरह का क्या है, संवेग है, ठीक है। सत्रह का राइट आंसर, राइट आंसर हमारा ए पार्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्टीन बताएंगे। क्वेश्चन नंबर एट्टीन और नाइनटीन बताइए। Question number eighteen, F I A C S के साथ मूल रूप से कौन संबंधित है, F I A C S से संबंधित कौन है, अट्ठारह का, तो हमारे हैं फ्लैंडर, ठीक है। बस इतना याद रखना, कौन, फ्लैंडर। नेक्स्ट बताइए नाइनटीन का, निम्न में से निम्न कथनों में से कौन सा प्रश्न कौशल के लिए सही नहीं है, हाँ अथवा ना उत्तर देने वाले प्रश्न जो है संख्या बढ़ाना, सुनने में संवेदनशीलता विकसित करना, प्रश्न पूछने में उत्साहवर्धक तरीकों का प्रयोग करना, प्रश्नों को प्रोत्साहन देना। तो हाँ ना वाले जो है तो इसका भी हमारा राइट आंसर उन्नीस का आ जाएगा, ए पार्ट ही आ जाएगा, ठीक है। कौन से प्रश्न कौशल के लिए सही नहीं है, तो ए पार्ट, ठीक। नेक्स्ट चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन बता दीजिए। निम्न में से कौन सा व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपीय तकनीकी है, निर्धारण मापनी, अवलोकन, साक्षात्कार, प्रासंगिक अंतर्बोध या परीक्षण, बताइए।
ट्वेंटी का, तो ट्वेंटी का राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी पार्ट हमारा क्या, प्रासंगिक अंतर्बोध हमारा जो है व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपीय तकनीक है, ठीक। अब इन सभी को जब आप लोग अभी नहीं समझ में आ रहा है, जो लोग नए हैं, तो ये बस आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि प्रीवियस ईयर कैसे आए हुए हैं, ठीक है। और फिर हम लोग जब थियरी पढ़ेंगे तो मैं वहाँ आपके व्यक्तित्व मापन की जितनी भी जितनी भी तकनीकियाँ होंगी सारी पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो आप लोग परेशान ना होइएगा कि सर इसका मतलब क्या होता है, क्या होता है। तो आप लोग पहले देखिए PYQ किस तरह के, समझ लीजिए कि क्वेश्चन आपको नहीं आता है, ठीक है। I hope नहीं आता है, लेकिन आपके पास समय है, आप जान तो गए किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये तो पता चला नहीं कि इस चीज़ को मुझे पढ़ना है, यानी व्यक्तित्व का इस तरह से मापा जाता है, इसका जो जितने भी तकनीकियाँ हैं उसको मुझको पढ़ना है। ये चीज़ आपके समझ में आई कि नहीं आई, तो यही चीज़ मुझको बस आप लोगों के दिमाग में फिट करना है, ठीक है। इसका मेरा ये जो PYQ कराने के PYQ मैं फिर कराऊंगा, जैसे एग्जाम आएगा फिर इन्हीं क्वेश्चनों को कराऊंगा, जब थियरी पढ़ा लूँगा तब। सृजनात्मकता समस्या समाधान की वह अवस्था है जिसमें व्यक्ति असंगत सूचनाओं पर ध्यान नहीं देता है, उसे कहते हैं। जो हमारा सृजनात्मक समस्या की वह अवस्था जिसमें व्यक्ति असंगत सूचनाओं पर ध्यान नहीं देता, उसे क्या कहा जाता है? प्रबोधन, आयोजन या उद्भवन या अनुवादन। तो 21 का जो है राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी। क्या कहा जाता? उद्वहन कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बता दीजिए क्वेश्चन नंबर 22 भी, बोली जाने वाली भाषा सबसे छोटी इकाई क्या होती? ध्वनिग्राम। या कई बार मैंने इस चीज़ को बताया है। तो बोली जाने वाली भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? देखिए पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, ध्वनिग्राम ही होती है। क्या बोली जाने वाली भाषा की सबसे छोटी इकाई को क्या बोलते हैं? ध्वनिग्राम बोलते हैं। आगे आइए क्वेश्चन नंबर 23 बताइए, बताइए फटाफट क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है। 23 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रश्न द्वारा जो सृजनात्मक चिंतन को सर्वाधिक अच्छे ढंग से अनुमानित किया जा सकता है? क्या आप इस उत्तर को बता सकते हैं? इस द्वारा इससे कितने भिन्न तरीकों से हल किया जा सकता है, या फिर जो है इसे कौन बता सकता है, सही उत्तर बताएं। तो मतलब इसका किस तरह से सही ढंग से अनुमानित किया जाता है सृजनात्मक चिंतन को। तो 23 का राइट आंसर बी आ जाएगा, ठीक है। इसके कई तरीके हल करने के बताए जा सकते हैं, ठीक है। सूक्ष्म शिक्षण है, जो एक छोटा शिक्षण होता है वो क्या करता है, श्रवणीय, प्रभावशाली या मूल्यांकन या वास्तविक शिक्षण। तो 24 का राइट आंसर आ जाएगा ए पार्ट, अश्रेणीयन, अस अवश्रेणीयन जो शिक्षण होता है वह हमारा सूक्ष्म शिक्षण के अंतर्गत आता है, ठीक। तो ए पार्ट राइट। आगे बताइएगा क्वेश्चन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर 25 बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 25 का बताइए, क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 में क्या कर रहा है, निम्नलिखित ए और बी को क्या करना, सुमेलित करना है, ठीक है। इसमें क्या है, पहला देखिए क्वेश्चन नंबर 1 क्या आ रहा है कि हल, हल ने क्या किया था, हल ने प्रमोद अवलोकन का क्या दिया था, सिद्धांत दिया था, ठीक है। हल ने क्या किया था, प्रमोद अवकलन का क्या दिया था, सिद्धांत दिया था, ठीक है। मैकडूगल ने क्या किया था, मूल प्रवृत्तियों को बताया था। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने मूल प्रवृत्तियों की संख्या कितनी बताई थी, 14 बताई थी, ठीक है।
फ्रायड साहब ने क्या किया था? तो फ्रायड जी ने बताया था क्या? फ्रायड जी ने बताया था मनोविश्लेषण सिद्धांत दिया था। क्या किया था? मनोविश्लेषण का सिद्धांत। लेकिन मैक मैस्लो ने क्या किया था? मैस्लो ने किया था आवश्यकता का सिद्धांत। क्या किया था? आवश्यकता। तो इस तरह से देख लीजिए, पहले का फोर किसमें दिया गया है? तो इसमें भी दिया गया है, ठीक है। पहले का फोर्थ किसमें किसमें दिया गया है? इसमें भी दिया गया है और इसमें भी दिया गया और इसमें भी दिया गया। तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। फिर उसके बाद सेकंड का जो है, सेकंड का सेकंड देखिए इसमें भी दिया गया, तो ये भी आंसर गलत हो गया। तो बचा कौन सा? ए बचा और डी बचा, ठीक, ए और डी। अब देखिए थर्ड का फ्रायड का फिर थर्ड, तो थर्ड हमारा कौन सा, इस तरह से डी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा राइट, ए भी हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है, ए भी गलत, ए भी गलत, और हमारा डी पार्ट क्या होगा, राइट हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर twenty six. Twenty six का क्या करा कि निम्नलिखित में से कौन सा अभिक्रमित अनुदेशन का सिद्धांत नहीं है, बताइए कौन सा जो है अनुदेशन का सिद्धांत नहीं है। सक्रिय अनुक्रिया का सिद्धांत, सक्रिय अनुक्रिया, पुनर्बलन का सिद्धांत, अभ्यास का सिद्धांत, छोटे छोटे पदों का सिद्धांत। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स का सी पार्ट, अभ्यास का सिद्धांत, इसके अंतर्गत अनुदेशन का सिद्धांत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, उद्दीपन क्रिया, ये वाली टॉपिक बहुत बढ़िया से आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। आप लोगों ने I hope, मैं आशा करता हूँ ये वाली टॉपिक नहीं पढ़े होंगे सही से जो है, लेकिन यहाँ पढ़ना पड़ेगा आप लोगों को। थॉर्नडाइक ने उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत S R theory, S R theory आपको बहुत अच्छे से पढ़ना होगा, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। सीखने के लिए प्रक्रिया के महत्वपूर्ण नहीं, कौन सा? क्रिया प्रसूत व्यवहार, अंतर अंतर्नोद या उद्दीपक तो या अभिप्रेरक। अभिप्रेरक मतलब बताइए ट्वेंटी सेवन का, तो ट्वेंटी सेवन का क्रिया प्रसूत व्यवहार जरूरी महत्वपूर्ण नहीं है। नेक्स्ट बताइए ट्वेंटी एट, निम्न में से किस प्रकार के अधिगम को गेने ने अपनी अधिगम सोपानिकी में सर्वाधिक निम्न स्थान दिया था? मतलब सबसे निम्न मतलब सबसे निचला स्थान दिया था। श्रृंखला अधिगम, संकेत, प्रत्यागम अधिगम या शाब्दिक अधिगम को किसको दिया था? तो इन्होंने किसको दिया था? तो संकेत अधिगम को सबसे निम्न स्थान दिया था, ठीक है, संकेत अधिगम को। चलिए आप बताएंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी नाइन बता दीजिए। शिक्षण बताइए, शिक्षण के दौरान आवाज़ में उतार चढ़ाव लाना क्या कहलाता है? पुनर्बलन कौशल कहलाता है या उद्दीपक परिवर्तन कौशल, प्रस्तावना कौशल या समापन कौशल। ट्वेंटी नाइन का तो सी पार्ट क्या उद्दीपन परिवर्तन कौशल कहलाता है, ठीक है, उद्दीपन परिवर्तन कौशल कहलाता है। थर्टी बता दीजिए, निम्न में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है? प्रतिपुष्टि, पुनर्बलन, माध्यम, अंतःक्रिया। अंतःक्रिया मतलब एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया करके सीखना, किसी चीज़ पुनर्बलन, किसी चीज़ पर जोर देना, पुनर्बलन का माध्यम, मेडिएटर जो होता है, किसी के माध्यम से कोई, जैसे किसी की शादी करानी होती है तो इसमें मीडिएटर माध्यम की ज़रूरत होती है कि नहीं। एक लड़का है, एक गर्ल है, एक बॉय है, जब शादी होती है तो बीच में क्या आता है, मीडिएटर होता है, ठीक है, अब वही शादी कराता है, इसी को बोलते हैं माध्यम। एक तरह का एक क्या माध्यम है, शादी कराने वाला माध्यम। उसी तरह से किसी चीज़ संप्रेषण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, प्रतिपुष्ट की या पुनर्बलन की। प्रतिपुष्ट का मतलब होता है फीडबैक, ठीक है, प्रतिपुष्ट का मतलब होता है फीडबैक, ठीक।
थर्टी का क्या आ जाएगा, बी पार्ट। क्या होता है, पुनर्बलन की संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है, तो ये हमारा क्या पुनर्बलन नहीं है, ठीक है। अंतःक्रिया है, माध्यम की भी आवश्यकता होती है संप्रेषण में, और प्रतिपुष्ट की फीडबैक की भी आवश्यकता होती है। आई होप थर्टी क्वेश्चन आज हम लोग किए हैं, मेरे ख्याल से आप लोग जरूर बताएंगे आपके कितने सही हुए, और आप उन टॉपिकों को चुनिए जो इसमें से आप लोग जो नहीं कर पाए हैं उन टॉपिक को पढ़ना स्टार्ट करिए। सीटेट में नहीं हुआ छोड़ दीजिए, उसको लेकर के बैठे मत रहिए, लेकिन ये लास्ट चांस है आप लोगों के सामने जो, ठीक है, UPTET. इसके बाद अगर जो लोग नहीं क्वालिफाई क्वालिफाई कर पाएँ जो है, तो आप लोग सोचिए जो है कि STET में भी बैठने का मौका गंवा देंगे, ठीक है। सबसे बड़ी बात है वैकेंसी आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी, क्योंकि सभी ज़िलों से जो डाटा कलेक्ट किया जा रहा है, कहाँ से कहाँ पे कहाँ कितनी वैकेंसियाँ आप लोगों के सामने खुद आप लोग अखबार में या पेपर में या फिर न्यूज़ में या यूट्यूब जो बताते हैं यूट्यूब पे, उन लोगों के माध्यम से आप लोग सुने होंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। अगली क्लास हमारी क्या होगी, Hindi की होगी, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।